नमस्कार, आप सभी का स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY की यूट्यूब चैनल में और मैं गिरिराज सर। स्टार्ट करते हैं हम जो हमारा important S D O R U exam के लिए जो एम सी क्यू हम वीडियो चला रहे हैं उसका आज फोर्थ पार्ट है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं फोर्थ पार्ट, ठीक है, जो कि सभी question S D O, R E O, A D A, N S C, N F L सभी के लिए महत्वपूर्ण है। आगे चलते हैं। अगर आप R E O, S D O के लिए live classes लेना चाहते हैं या फिर उसके लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारी एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। यहाँ पर live classes भी चलती हैं, आपको रिकॉर्डेड क्लासेस भी उपलब्ध हो सकती हैं और यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी। ADA के लिए, SADO के लिए, AFO के लिए, REO के लिए, NSC के लिए, सभी के लिए live classes हैं, टेस्ट सीरीज है, स्टडी मटेरियल है, हिंदी इंग्लिश सभी में। आगे चलते हैं। अगर आप मुझ, आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे मेरे सोशल मीडिया अकाउंट पर पूछ सकते हैं। मेरा जो ट्विटर एग्री अभ्यास, इंस्टाग्राम है ABHYAAS AGRI ACADEMY, Telegram पर जुड़ सकते हैं या फिर फेसबुक पेज पर फॉलो कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पर मुझे कोई भी क्वेश्चन है आपका डाउट है उसको भेज सकते हैं। मेरा नाम है गिरिराज किरार। मैं बहुत सारे गवर्नमेंट एग्जाम में क्वालिफाइड हूँ, जैसे N F L, N S C, NET, SET और बहुत सारे एग्जाम में क्वालिफाई हूँ। आगे बढ़ते हैं। जो हमारी S A D O R E O की टेस्ट सीरीज है वो चार सौ निन्यानवे रुपये की है, आप परचेस कर सकते हैं, जिसके अंदर हंड्रेड आपको टोटल हंड्रेड टेस्ट मिलेंगे। और I P S F O की अगर टेस्ट सीरीज लेना है तो वो जस्ट टू टू नाइन की है, जिसके अंदर आपको फिफ्टी टेस्ट मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि सिंधु जो वैरायटी है, आम की सिंधु वैरायटी है कि जो फर्स्ट सीडलेस वैरायटी है, याद रखना फर्स्ट सीडलेस वैरायटी है सिंधु, ये किस किस के क्रॉस से बनाई गई है? सिंधु द स्टोनलेस और सीडलेस और the with peppery seed hybrid of mango has been developed by the back crossing. मतलब जो सिंधु वैरायटी है मैंगो की, ये किसके क्रॉस से बनाई गई है, आपको बताना है सिंधु। तो दोस्तों ये किसके क्रॉस से बनाई गई है, तो इसका करेक्ट आंसर है रत्ना एंड अल्फांसो। रत्ना और अल्फांसो के क्रॉस से बनाई गई है Sindhu variety. Question number second है एसेप्सिस मीन्स। एसेप्सिस मीन्स इस शब्द का तात्पर्य क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है कि जब हम फ्रूट प्रिजर्वेशन वाला जो टॉपिक पढ़ते हैं, फ्रूट प्रिजर्वेशन, तो फ्रूट प्रिजर्वेशन के अंतर्गत हम क्या पढ़ते हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म को आने से रोकना है। तो सूक्ष्म जीवियों का बहिष्कार क्या कहलाता है? एब्सिस मतलब होता है एक्सक्लूजन ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म, मतलब या फिर कह सकते हैं हम prevent entry of micro organism, prevent entry of micro organism. सूक्ष्म जीवियों का क्या करना है, बहिष्कार, मतलब उनको आने से रोकना है। क्लियर।
क्वेश्चन नंबर तीसरी की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, निम्नलिखित में से कौन सा कुकरबिटी फसल क्या है, द्विलिंगी है? In cucurbits the crop which is dioecious in nature. तो डायोसियस कौन सा होता है? कुकरबिट्स का एक प्लांट क्या होता है? डायोसियस, बाकी सभी मोनोसियस होते हैं। तो डायोसियस कौन होता है? पॉइंटेड गार्ड, परवल जिसे हम कहते हैं, जो परवल होता है पॉइंटेड गार्ड है, ये क्या होता है? डायोसियस नेचर का होता है। अब ये डायोसियस नेचर क्या होता है दोस्तों, इसका मतलब क्या होता है? तो दोस्तों डायोसियस का मतलब होता है तात्पर्य कि एक प्लांट पर तो क्या होना, मेल होना, और एक प्लांट पर क्या होना, फीमेल होना। एक प्लांट पर मेल पार्ट, एक प्लांट पर मतलब यहाँ पर क्या होना, पोलन ग्रेन बनना, ठीक है, और यहाँ पर क्या होना, ओवरी का होना, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं हम, इस कंडीशन को बोला जाता है dioecious condition. Question number fourth की ओर, mango variety resistant to mango malformation. आम में एक बीमारी होती है मैंगो मालफॉर्मेशन, उसके लिए रेजिस्टेंट वैरायटी कौन सी है? दोस्तों इसके लिए रेजिस्टेंट वैरायटी है बहादुरन। कौन सी है? बहादुरन उसके लिए रेजिस्टेंट वैरायटी है। या कभी-कभी पूछते हैं मैंगो मॉलफॉर मैंगो मॉलफॉर्मेशन के लिए जो ससेप्टिबल वैरायटी है, ठीक है, ससेप्टिबल वैरायटी कौन सी है? तो आपको बताना है ससेप्टिबल वैरायटी इसके लिए। तो क्या कौन सी होती है? एक तो चूसा होती है और एक बॉम्बे ग्रीन, ठीक है। ये क्या होती है? ये दोनों बॉम्बे ग्रीन क्या होती है? ये दोनों ससेप्टिबल वैरायटी होती है। क्लियर है दोस्तों? थोड़ा कलर चेंज करते हैं इसका, जस्ट वन मिनट, ठीक है ना, इसके डिफरेंट कलर हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। Question number five, the ratio of retention the male plant in the papaya plantation should be. जो पपाया ऑर्चार्ड होता है दोस्तों, पपाया ऑर्चार्ड के अंदर मेल फीमेल का रेशो कितना होना चाहिए, फीमेल मेल का रेशो कितना होना चाहिए? तो आंसर है नाइन एच टू वन होना चाहिए। कितना होना चाहिए? नाइन एच टू वन होना चाहिए। करेक्ट आंसर है नाइन एच टू वन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछा गया है कि आरएनए सिंथेसिस कहाँ पर होता है दोस्तों? RNA synthesis takes place in, तो इसका आरएनए सिंथेसिस दोस्तों, दोस्तों कहाँ होता है? देखो ये सेल है, ये न्यूक्लियस है। तो दोस्तों याद रखना हमेशा आरएनए सिंथेसिस कहाँ होता है? न्यूक्लियस के अंदर, यहाँ होता है। आरएनए सिंथेसिस कहाँ होता है? न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। हो सकता है आपने कहीं ऐसा पढ़ो कि राइबोसोम, राइबोसोम गलत है, ठीक है। आरएनए का सिंथेसिस हमेशा कहाँ होता है? न्यूक्लियस के अंतर्गत होता है। मीन्स आरएनए का सिंथेसिस का मतलब क्या होता है? डीएनए से आरएनए के फॉर्मेशन को हम क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। क्या कहते हैं हम? ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। ट्रांसक्रिप्शन की जो प्रक्रिया होती है ये कहाँ चलती है? तो ये आंसर है न्यूक्लियस से। कहाँ चलती है? केंद्रक के अंतर्गत। कहाँ चलती है? केंद्रक। तो इसका आंसर करेक्ट क्या होगा? न्यूक्लियस के अंदर चलती है प्रोसेस। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से कौन सा एक कटिंग में जड़ की वृद्धि को बढ़ाता है? Which one of the following is suitable for the promoting rooting in cutting. तो निम्न में से कौन सा हार्मोन है कि जो कटिंग में क्या करता है, ये कोई कटिंग है तो इसमें रूट का जो इनिशिएशन कराता है, तो दोस्तों इसमें कौन कराता है? तो इसका करेक्ट आंसर है आई बी ए। क्या होता है? ये रूटिंग इनिशिएट कराता है। आई बी ए का मतलब जिब्रेलिन, तो सॉरी आई बी ए का मतलब ऑक्सीजन, ठीक है। आई बी ए का मतलब क्या है? ऑक्सीजन है। तो ये क्या करता है ऑक्सीजन? ऑक्सीजन हार्मोन दोस्तों रूटिंग को क्या करता है? इनिशिएटिंग, प्रमोट करता है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर सात का आंसर क्या है? आई बी ए। आज हम सभी क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे, सभी के आंसर के बारे में, ऑप्शन के बारे में। क्वेश्चन नंबर आठ है, गन्ने के पादप में कार्बन डाइऑक्साइड, गन्ने के पादप में कार्बन डाइऑक्साइड मैलिक एसिड में स्थिर होती है, कौन सा एंजाइम सी ओ टू स्थिरीकरण में मदद करता है? मतलब जो शुगर केन प्लांट है, शुगर केन प्लांट में जब सी ओ टू का फिक्सेशन होता है, शुगर केन कैसा प्लांट है दोस्तों? सी फोर प्लांट है। एक बात याद रखना, शुगर कैसा प्लांट है? सी फोर प्लांट है। तो सी फोर प्लांट में जब सी ओ टू का फिक्सेशन होता है, स्थिरीकरण होता है, कौन सा एंजाइम हेल्प करता है? तो दोस्तों पहला जो फर्स्ट सी ओ टू फिक्सेशन होता है, याद रखना आपको कि सी फोर जो प्लांट होते हैं, सी फोर प्लांट्स में क्या होता है? क्रांज एनाटॉमी होती है। क्या होती है? क्रांज एनाटॉमी होती है। तो क्रांज एनाटॉमी में जो फिक्सेशन होता है दो सेल के अंदर होता है, एक मीजोफिल सेल होती है और एक कौन सी होती है? दूसरी होती है वंडल सी सेल। दूसरी कौन सी होती है? तो दोस्तों वंडल शीथ सेल होती है, ठीक है। तो ये बंडल शीथ सेल दो जगह रिएक्शन चलती है। तो पहला जो सी ओ टू का फिक्सेशन होता है यहाँ, ये होता है पेपकेज एंजाइम के द्वारा। किसके द्वारा होता है? पेपकेज एंजाइम। एंजाइम का नाम पूछे तो पेपकेज बताना है, और आपसे पूछा है कि सी ओ टू ग्राही कौन है, सी ओ टू एक्सेप्टर, तो आंसर बताना पी ई पी होता है। कौन होता है? P E P. और पहला जो कंपाउंड बनता है सी फोर प्लांट में, जो पहला कंपाउंड बनता है ओ ए ए बनता है, चार कार्बन वाला होता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? पेपकेज, फॉस्फोइनोल पाइरुवेट कार्बोजाइलेज। तो इसका करेक्ट आंसर है ए, पहला आंसर है करेक्ट। तो देखो इसमें आपको और समझा देता हूँ कि जो बंडल सी सेल है इसके अंदर चलती है सी थ्री साइकिल, मतलब यहाँ पर आर यू बी पी होता है सी ओ टू एक्सेप्टर और रुबिस्को एंजाइम यहाँ पर काम करता है। याद रखना रुबिस्को, ये दोनों कहाँ पर? बंडल सी सेल में काम करते हैं। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा गया है कि ग्लाइकोलाइसिस क्या है, ग्लाइकोलाइसिस में क्या होता है। तो दोस्तों ग्लाइकोलाइसिस क्या होती है? श्वसन के एक स्टेप्स होती है, श्वसन की एक चरण होता है रेस्पिरेशन का। तो आपको पता है ग्लाइकोलाइसिस में क्या होता है कि ग्लूकोज जो है, ठीक है, ग्लूकोज किसमें टूट जाता है? पायरुविक एसिड में या फिर पायरुवेट में? किसमें टूट जाता है? पायरुवेट में। कितने मॉलिक्यूल्स? दो। तो यही आंसर है, ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है, oxidation of glucose. Correct answer क्या है? बी है, oxidation of glucose to pyruvate. Question number ten है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहाँ होती है? The actual site of photosynthesis. दोस्तों एक्चुअल साइट जो होती है तो आंसर है मीजोफिल। हमेशा कौन सी सेल का आंसर आएगा कि मीजोफिल सेल जो होती है, ठीक है, कौन सी सेल? मीजोफिल सेल जो होती है, हिंदी में कहते हैं इसको हम, हिंदी में बोला जाता है इसको पर्ण मध्योतक कोशिका, है ना, पर्ण मध्योतक कोशिका जो होती है इसको हिंदी में कहते हैं। तो मीजोफिल सेल के अंदर क्या होता है, फोटोसिंथेसिस से प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया होती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्न में से कौन सा कोशिका संरचना माइक्रोबॉडीज के अंतर्गत आती है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है which one of the following cell structure are included in microbodies. तो इस कौन कौन से आते हैं? ग्लाइऑक्सीसोम माइक्रोबॉडीज है, पेरोक्सिसोम माइक्रोबॉडीज है, स्पिरोसोम्स माइक्रोबॉडीज है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ these इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह में बोला गया है दोस्तों कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया फोटोसिंथेसिस की जो रिएक्शन होती है क्या ऑक्सीडेशन होती है या रिडक्शन है, किस प्रकार की है? ऑक्सीडेशन है, रिडक्शन या दोनों है? तो आंसर है दोनों होती है। फोटोसिंथेसिस की अभिक्रिया दोनों होती है। तो आपको मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर वाटर का क्या होता है, ऑक्सीडेशन। ये फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन है six C O two plus twelve H two O, ये मिलके क्या बनाएगा, सिक्स, ये रिएक्शन है किसकी, तो एच टू ओ है ना, सिक्स एच टू बाद में बनेंगे प्लस, तो ये फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन है। यहाँ पर जो वाटर है इसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन, पानी से क्या निकलती है, ऑक्सीजन, इसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। और जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है इसका क्या होता है, रिडक्शन होता है। याद रखना कार्बन डाइऑक्साइड का क्या होता है, रिडक्शन होता है। क्लियर है, तो आगे बढ़ते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑक्सीडेशन रिडक्शन होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर चलते हैं कि क्वेश्चन नंबर तेरह क्या बोल रहा है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है। ठीक है, यहाँ पर बताना है which one of the statement is incorrect. हम चारों कथन को पढ़ते हैं। मेंडल के नियम मात्रात्मक लक्षणों को नियंत्रित करने वाली जीन पर लागू होते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि मेंडल के जो नियम होते हैं वो मात्रात्मक पर लागू नहीं होते, किस पर लागू होते हैं, गुणात्मक पर। किस पर लागू होते हैं, गुणात्मक पर लागू होते हैं, मीन्स क्वालिटेटिव पर। ठीक है, क्वालिटेटिव पर लागू होते हैं, तो ये गलत है। ठीक है, ये स्टेटमेंट गलत हो गया। फिर लगा है A plus G upon T plus C बराबर वन, तो ये आंसर सही है। इसका मतलब होता है एक चारगाफ तुल्यांकी नियम होता है जिसमें होता है A plus G purine upon pyrimidine T plus C, इन दोनों का अनुपात क्या होता है, एक होता है, ये सही है। अप्रभावी एलील जीन उत्पाद के लिए कोड करती है, करेक्ट आंसर है ए रिसेसिव एलील में code for the gene product कर सकती है। इसके बाद question number sorry option number D है, प्रत्येक क्रोमेटिड में डीएनए की दो लड़ियाँ होती हैं। जो क्रोमेटिड होता है क्रोमोसोम का, तो उसमें डीएनए की कितनी लड़ियाँ होती हैं, यहाँ पर इसमें दो, कितनी होती है, दो होती है, ये भी सही है। तो पहला वाला क्या हो गया, गलत, मतलब हमारे लिए क्या हो गया, ये सही हो गया। क्वेश्चन नंबर चौदह है, Brassica juncea has been evolved after the hybridization. तो आपने दोस्तों ये इससे एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, जो नरागू ट्राइंगल है, ठीक है, नगारू यू ट्राइंगल जो है, इससे एग्जाम में 1935 में एक वैज्ञानिक थे नगारू यू, उन्होंने एक ट्राइंगल दिया था कि किसका ब्रेसिका के आपस में स्पीसीज का हम क्रॉस कराते हैं तो कौन सी स्पीसीज बनती है। तो हम तीनों के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। आंसर बाद में देखेंगे, हम पहले बात कर लेते हैं। इसका करेक्ट आंसर तो क्या ब्रेसिका नाइग्रा और ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस है, मैं आपको करेक्ट आंसर बता देता हूँ। लेकिन अगर दूसरा पूछ लिया तो ठीक है कि ब्रेसिका नाइग्रा और ब्रेसिका ओलेरेसिया के बीच क्रॉस कराएंगे तो क्या बनेगा, कैरिनाटा। क्या बनता है, कैरिनाटा बनता है दोस्तों। जब ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस, ठीक है, या फिर ब्रेसिका ओलेरेसिया का क्रॉस कराएंगे, कैम्पेस्ट्रिस ओलेरेसिया का क्रॉस कराएंगे तो क्या बनता है, नेपस बनता है। क्या बनता है दोस्तों, नेपस बनता है, ठीक है ना। ऐसे बनता है कि यहाँ पर हम बनाते हैं, यहाँ पर है ब्रेसिका नाइगर, ठीक है, ब्रेसिका नाइग्रा, यहाँ पर है ब्रेसिका नाइग्रा। जब इस ब्रेसिका नाइग्रा का क्रॉस किससे कराते हैं हम, ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस से कराते हैं, ठीक है, ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस। तो यहाँ पर क्या बनेगा, ब्रेसिका जुन्सिया, ठीक है, क्या बनता है, ब्रेसिका जुन्सिया। जब हम ब्रेसिका नाइग्रा का क्रॉस, ठीक है दोस्तों, किससे कराएंगे, ब्रेसिका ओलेरेसिया से कराएंगे, तो यहाँ पर क्या बनेगा, ब्रेसिका कैरिनाटा, ठीक है, ब्रेसिका कैरिनाटा। जब इन दोनों का कराया जाएगा तो क्या बनेगा, तो ब्रेसिका नेपस बनेगा। तो आप इसको नोट कर लें, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, चौदह का करेक्ट आंसर है दोस्तों ब्रेसिका नाइग्रा और ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, Gujarat sixty seven and American nectarless are the parent of. तो दोस्तों आपको पता है कि कपास का फर्स्ट हाइब्रिड, कॉटन का जो फर्स्ट हाइब्रिड है, फर्स्ट हाइब्रिड कौन सा है, एच फोर, ठीक है, जिसको नाइनटीन सेवेंटी में सी टी पटेल ने बनाया था गुजरात के लिए, ठीक है। अब इस एच फोर के कौन-कौन से पेरेंट होते हैं, ठीक है, तो आपको पता है कि इसके एच फोर के जो पेरेंट है वो गुजरात सिक्सटी सेवन और अमेरिकन, तो इसका करेक्ट आंसर है हाइब्रिड फोर। एच फोर के पेरेंट होते हैं गुजरात सिक्सटी सेवन, ये Gujarat sixty seven into American nectarless किसके पेरेंट होते हैं, तो आंसर इसके क्रॉस कराने से बनता है हाइब्रिड फोर, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, the principal male sterile line introduce for hybrid pearl millet production in the India. मतलब कहने का मतलब यह है कि जब बाजरा जो है, बाजरा में हमको अगर संकर बनाना है, हाइब्रिड बनाना है, तो किस मेल स्टेराइल लाइन का यूज करना है, किस मेल स्टेराइल लाइन का यूज हमको करना है, तो आंसर किसका किया है, थिफ्ट ट्वेंटी थ्री ए का यूज किया गया है। करेक्ट आंसर ए है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, डबल क्रॉस हाइब्रिड किसके बीच क्रॉस करके बनाए जाते हैं, double cross hybrid are produce by the cross between. तो दोस्तों डबल क्रॉस हाइब्रिड जो हमेशा बनाए जाते हैं टू सिंगल क्रॉस से, ठीक है। डबल क्रॉस हमेशा किससे बनाते हैं, टू सिंगल क्रॉस, ये single cross into C into D, ये सिंगल क्रॉस, इन दोनों का क्रॉस कराएंगे, ये क्या है, सिंगल क्रॉस, ठीक है दोस्तों, ये क्या है, ये भी सिंगल क्रॉस। दो सिंगल क्रॉस के बीच अगर क्रॉस कराते हैं तो क्या बनता है, डबल क्रॉस, ठीक है। Two F one from the two single cross, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर है डी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह में पूछा गया है कि पुंकेसर में पराग कोश में पराग कणों के निर्माण एवं विकास को क्या कहते हैं? मीन्स एंथर जो होता है दोस्तों, एंथर के अंदर पोलन ग्रेन के निर्माण को, डेवलपमेंट को हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों पोलन ग्रेन आखिर क्या होता है? तो आंसर है माइक्रोस्पोर होते हैं। पोलन ग्रेन क्या होते हैं? माइक्रोस्पोर। और उनके निर्माण को क्या बोलेंगे हम? माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। क्या बोलेंगे? माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, अर्धसूत्री विभाजन किसमें होता है? ठीक है, मियोसिस किसमें होता है? तो दोस्तों मियोसिस हमेशा जनन कोशिका में होता है, रिप्रोडक्टिव सेल्स में। ठीक है, किसमें होता है? रिप्रोडक्टिव सेल्स में होता है। मियोसिस याद रखना आपको हमेशा, किस कौन सी कोशिका? ऐसी कोशिका जो जनन में भाग लेती है, रिप्रोडक्शन में। तो आंसर क्या होगा? जनरेटिव सेल। ये कौन सी है? जनन कोशिका है। तो इसमें क्या होगा? तो आंसर है अर्धसूत्री विभाजन हमेशा किसमें होता है? रिप्रोडक्टिव सेल्स के अंतर्गत होता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, हवा के द्वारा परागण की क्रिया को क्या कहते हैं? Wind pollination is also known as. Wind pollination को क्या कहते हैं? हवा के द्वारा एनिमोफिली कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? एनिमोफिली। अगर इंसेक्ट के द्वारा होता है तो इसे क्या बोलेंगे? एंटोमोफिली। अगर जंतुओं के द्वारा, एनिमल्स के द्वारा होता है तो इसे क्या कहते हैं? जूफिली। अगर वाटर के द्वारा होता है तो इसे क्या बोलते हैं? तो इसे हाइड्रोफिली कहते हैं। यहाँ पर पूछा है एयर के द्वारा, ठीक है, विंड के द्वारा, इसे क्या बोलेंगे? तो इसे बोला जाता है anemophily. Clear. Question number twenty one है, जब एफ वन का क्रॉस उसके अप्रभावी संयुग्मजी जनक से कराया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? When F one is crossed with the recessive homozygous parent is known as, तो आंसर है टेस्ट क्रॉस। क्या है टेस्ट क्रॉस? आप इसके लिए हम आप, आप पुरानी वीडियो को देखें, मैंने एक वीडियो डाली हुई है टेस्ट क्रॉस और बैक क्रॉस और रेसिप्रोकल क्रॉस की। वहाँ पर बताया है कि जब एफ वन का क्रॉस उसके रिसेसिव होमोजाइगस पेरेंट से कराते हैं, किससे कराते हैं? रिसेसिव होमोजाइगस पेरेंट से कराते हैं। ठीक है, हिंदी में कहते हैं अप्रभावी, ठीक है, संयुग्मजी अप्रभावी जनक से कराते हैं तो इसे क्या कहते हैं? परीक्षण क्रॉस या टेस्ट क्रॉस इसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस ट्वेंटी टू है, अर्धसूत्री विभाजन की किस अवस्था में क्रॉसिंग ओवर होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि क्रॉसिंग ओवर किस अवस्था में होती है। तो क्रॉसिंग ओवर दोस्तों हमेशा याद रखना पैकेटीन अवस्था में होती है। प्रोफेज फर्स्ट जो है, ठीक है, प्रोफेज फर्स्ट जो होती है, प्रोफेज फर्स्ट की पांच क्या होती है? उप अवस्था होती है। कौन कौन सी होती है प्रोफेज फर्स्ट की पांच? आपने सुना होगा लेप्टोटीन, जाइगोटीन, ठीक है ना, लेप्टोटीन, दूसरे नंबर पर जाइगोटीन, दूसरे नंबर पर क्या होता है? जाइगोटीन, फिर यहाँ पर होता है पैकेटीन, ठीक है ना, पैकेटीन, फिर क्या है तो डिप्लोटीन, डिप्लोटीन के बाद क्या होता है? डाइकाइनेसिस। ये पांच अवस्थाएं होती हैं प्रोफेज फर्स्ट की। तो जो तीसरे नंबर की अवस्था होती है इसमें क्या होती है? क्रॉसिंग ओवर। याद रखना क्रॉसिंग ओवर पैकेटीन। जाइगोटीन में क्या होता है? तो याद रखना सिनेप्सिस बनता है, ठीक है ना, क्या होता है? सिनेप्सिस या सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स बनता है। आपसे पूछेंगे टर्मिनलाइजेशन काइज्मा कहाँ बनता है? काइज्मा, तो आंसर है डिप्लोटीन में क्या बनता है? काइज्मा। ठीक है दोस्तों, काइज्मा।
ठीक है, टर्मिनलाइजेशन कहाँ होता है? तो यहाँ टर्मिनलाइजेशन, ठीक है, टर्मिनलाइजेशन होता है। ये इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दी, ये एग्जाम में पूछी जाती है। इसके बाद है ए मेंटेनर लाइन इज, तो दोस्तों प्लांट ब्रीडिंग में मेंटेनर लाइन बी लाइन को बोला जाता है, याद रखना। मेंटेनर लाइन किसको बोलते हैं हम? बी लाइन को कहते हैं। तो बी लाइन, एक बात याद रखना कि बी लाइन फर्टाइल होती है। बी लाइन क्या होती है? फर्टाइल होती है, but can not be fertile restorer line की तरह काम नहीं करती। तो इसका आंसर है male fertile but can not be store the fertility. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 है the actual causal organism the white rust of crucifer. तो दोस्तों जो सरसों में सफ़ेद गेरुआ रोग होता है, सरसों के अंदर सफ़ेद गेरुआ रोग होता है, सफ़ेद किट रोग भी हम कहते हैं, ये किससे होता है? फंगस से। किससे होता है? कवक। कौन सी फंगस? एल्विको कैंडिडा। बहुत फेमस आंसर है, एल्विको कैंडिडा के द्वारा होता है। इसके बाद है ऊज टेस्ट किसके परीक्षण के लिए किया जाता है? दोस्तों हमेशा ये एग्जाम में डायरेक्ट आएगा तो आपको आंसर लगाना है। बैक्टीरियल पैथोजन के लिए क्या, कौन सा टेस्ट करते हैं? ऊज टेस्ट करते हैं। और जब अभी कभी आपसे वायरल पूछा जाए तो याद रखना एलिजा टेस्ट जो होता है तो वो वायरल के लिए किया जाता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 26 है which one of the following rust have the autoecious nature. आपको बताना है एक लिंगश्री रस्ट जो है जीवन चक्र के आधार पर कौन सी जो रस्ट है वो ऑटोसियस होती है। तो हमको पहले इस ऑटोसियस शब्द का मतलब पता करना है कि ऑटोसियस का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों इसका मतलब होता है कि ऐसी फंगस, ऐसी रस्ट फंगस, ठीक है, जो अपना जीवन चक्र, अपनी लाइफ साइकिल जो है एक ही प्लांट पर, एक होस्ट पर कंप्लीट कर ले, ठीक है, जो अपना जीवन चक्र केवल एक ही होस्ट प्लांट पर कंप्लीट करता है उसे क्या कहते हैं? ऑटोसियस। अगर जो एक से ज़्यादा पर करता है उसे क्या कहते हैं? हेट्रोसियस। अगर ऐसी कवक जो अपना जीवन चक्र दो होस्ट, एक से ज़्यादा है ना, दो तीन चार अलग अलग प्लांट पर करती है उसे हेट्रोसियस कहते हैं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है लिनसीड रस्ट जो होता है वो ऑटोसियस है। तो गेहूं के, बाजरा के, ये सभी क्या होते हैं? हेट्रोसियस। ये सभी क्या हैं? ये सभी हेट्रोसियस होते हैं। हमसे क्या पूछा है? ऑटोसियस। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? डी है। रस्ट ऑफ लिनसीड क्या होता है? ऑटोसियस नेचर का होता है। क्वेश्चन नंबर 27 है एग्रोसन जी एन आर क्या होता है दोस्तों? ये फंजीसाइड है, याद रखना क्या है? ये फंजीसाइड है। क्वेश्चन नंबर 28, 28 में पूछा गया है निम्न बीमारियों के इतिहास के अनुसार में उनका कौन सा क्रम सही है। तो दोस्तों पहले तो हम बीमारियां देखते हैं कौन कौन सी हैं। What is the correct sequence of the following historical plant disease, ठीक है, क्या क्या है? कॉफ़ी रस्ट। तो दोस्तों कॉफ़ी रस्ट जो है श्रीलंका में 1867 के अंदर सबसे पहली बार देखी गई। इसके बाद लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो, ठीक है, कब? 1845 में, ठीक है। इसके बाद है लीफ ब्लाइट ऑफ राइस जो होती है, brown spot of rice, Helminthosporium, Bengal का काल कब आया? 1943। तो देखो दोस्तों सबसे पहले तो ये बीमारी, तो यहाँ पर देखो सेकंड ऑप्शन पहले ये है, फिर ये वाली आई तो आंसर ये है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ये होगा 1845 वाली पहले, फिर अठारह सड़सठ, फिर उन्नीस सौ तैंतालीस। ये करेक्ट आंसर ये वाला, हमको यही ऑप्शन देखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, transduction is a process of multiplication. तो ट्रांसडक्शन जो प्रोसेस होती है दोस्तों किसमें होती है? बैक्टीरियोफेज के अंदर क्या होती है? रिप्रोडक्शन की एक मैकेनिज्म होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, virus is a transmitted by nematode. मतलब ये जो किस नेमेटोड के द्वारा वायरस का ट्रांसमिशन होता है, ये पूछा है, किस सूत्रकृमि के द्वारा वायरस का स्थानांतरण होता है। तो दोस्तों इसमें जो जाइफिनिमा इंडेक्स नाम का नेमेटोड है, याद रखना कौन सा, जाइफिनिमा इंडेक्स नाम का एक नेमेटोड होता है। ये एक वायरस का ट्रांसमिशन किस बीमारी का वेक्टर है हमको पता होना चाहिए। ये होता है दोस्तों ग्रेप वाइन, ठीक है, ग्रेप वाइन फैन, वापस चलते हैं, grape vine fan leaf virus, ठीक है। इस, इस वायरस का क्या करता है, ये वेक्टर करता है, मतलब इस वायरस को फैलाने का काम करता है, इस बीमारी को, grape vine fan leaf virus जी, ठीक है, इसको कहते हैं F G F L P, इसको क्या करता है, फैलाने का काम करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, thirty one, in groundnut seed dormancy, ठीक है, डोरमेंसी किसमें पाई जाती है? तो आपको याद रखना है डोरमेंसी किसमें होती है, तो स्प्रेडिंग टाइप जो होती है दोस्तों, स्प्रेडिंग टाइप में क्या होती है, डोरमेंसी होती है। स्प्रेडिंग टाइप क्या होती है, डोरमेंट होती है। और जो बंच टाइप होती है दोस्तों, बंच टाइप क्या होती है, ये जो होती है नॉन डोरमेंट होती है, याद रखना। स्प्रेडिंग टाइप क्या होती है, डोर मतलब इसमें सुसुप्त अवस्था आपको मिलेगी, ठीक है। अब कभी पूछ लिया इसको किससे ब्रेक करूँगा आप, डोरमेंसी है तो इसको किससे ब्रेक किया जाएगा, तो एथाइलिन क्लोरोहाइड्रिन, ठीक है, किसके द्वारा, एथाइलिन क्लोरोहाइड्रिन के द्वारा क्या करेंगे हम, इसको ब्रेक करेंगे, ठीक है, वन परसेंट सोल्यूशन, या फिर किसके द्वारा, एन ए ए या फिर आई ए ए, इनका पाँच से लेके दस पी पी एम का सॉल्यूशन के द्वारा क्या करेंगे, डोरमेंसी को तोड़ा जाएगा। तो याद रखना इसका करेक्ट आंसर क्या है, स्प्रेडिंग। क्वेश्चन नंबर बत्तीस पूछा गया है, लीफ कलर चार्ट एलसीसी, इसमें एक महत्वपूर्ण उपकरण होता है, ठीक है, मतलब एलसीसी जो है किस फार्मिंग में या किस कल्टीवेशन में एक इंपॉर्टेंट उपकरण है, टूल है। तो याद रखना दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है प्रिसिशन फार्मिंग जो है इसके अंदर एलसीसी का यूज किया जाता है, जो कि नाइट्रोजन के लिए हम करते हैं, ठीक है। लीफ कलर चार्ट किसके लिए करते हैं, नाइट्रोजन के लिए करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पूछा गया है, canola is a group of plant belongs to mustard जो है दोस्तों, ठीक है, मस्टर्ड जो है वो कैनोला के ग्रुप के अंदर आता है। कैनोला क्या है, एक प्रकार का मस्टर्ड के जितने भी प्लांट्स होते हैं, ठीक है ना, इनका हाइब्रिडाइजेशन करके ऑयल सीड बनाया गया सबसे पहले कनाडा। तो कैन का मतलब होता है कनाडा और ओला का मतलब होता है ऑयल, ठीक है। कनाडा के अंदर सबसे पहली बार ये काम किया गया था, कनाडा के अंदर ना, कैनोला ग्रुप।
तो मस्टर्ड है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ये weed plant used in pollination indicator, निम्न में से कौन सा खरपतवार प्रदूषण का सूचक है? तो आंसर है आइकोर्निया क्रैसिपस, जलकुंभी, ठीक है, इसको क्या कहते हैं? जल कुंभी कहते हैं हम। तो जलकुंभी जो होती है क्या होती है आपको पता है, अगर ये किसी पानी के अंदर, किसी तालाब के अंदर अगर इसकी संख्या बढ़ती है तो मतलब प्रदूषण स्टार्ट हो गया, जल प्रदूषण। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, which one of the following is called as vegetable meat, ठीक है, वेजिटेबल मीट किस फसल को कहते हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है लाउ काउपी, लोबिया जिसे हम कहते हैं, ठीक है, चोलाई जिसे कहते हैं, लोबिया क्या है? तो आंसर वेजिटेबल मीट होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, निम्न में से थर्टी सिक्स, निम्न में से कौन सी फसल पूरे वृद्धि काल में नमी के प्रति संवेदनशील होती है? The crop which remains moisture sensitive during the entire growth period. तो इसका करेक्ट आंसर होता है दोस्तों टोबैको, जो फसल है आंसर है टोबैको, पूरे जीवन काल में क्या होती है? नमी के लिए सेंसिटिव होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, मैच the pair. तो मैच the pair match करते हैं कि काउपी की वैरायटी बताना है आपको। काउपी की वैरायटी होती है फूसा फाल्गुनी, ब्लैक ग्राम की वैरायटी है झंडेवाल, मूंग बीन की वैरायटी है मोहिनी, रगी की वैरायटी है गोदावरी और बार्ले की वैरायटी कैलाश। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? लाइन से ए बी सी डी, ये है correct answer. Question number thirty eight है, तो दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है अपन को मैच करना है कि पडलिंग का मतलब क्या होता है। देखो पडलिंग का मतलब होता है destruction of the soil structure, ठीक है, पडलिंग का डिस्ट्रक्शन मतलब जो सोइल स्ट्रक्चर है उसको हम तोड़ते हैं। मल्चिंग में क्या होता है दोस्तों? Covering of the soil. Interculture में क्या होता है? डिस्ट्रक्शन ऑफ द वीड, ठीक है। साइलेज में क्या होता है? A preservation of the litter. Silage क्या करते हैं हम? फसलों को काट के रख लेते हैं और ऑफ सीजन में पशुओं को खिलाते हैं। टॉपिंग और डिसकरिंग क्यों करते हैं? तो टॉपिंग और डिसकरिंग सी, ठीक है, आप मैच कर लेना, मैंने आपको आंसर बता दिए सारे कि टॉपिंग और desuckering improve size, body and quality के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, फिर पूछा गया है कि theatre of weather phenomena match करना है, मतलब जो मौसमी घटनाएं होती हैं ये किस में होती हैं? तो दोस्तों मौसमी घटनाएं जो होती हैं ट्रोपोस्फीयर लेयर में, किसमें होती है? ट्रोपोस्फीयर में होती है। ओजोन लेयर किसमें पाई जाती है? स्ट्रेटोस्फीयर में होती है। जो रेडियो वेव्स होती है उनका रिफ्लेक्शन किसमें होता है? आइनोस्फीयर में होता है। वार्म ओशियन करंट तो हम अलिनो कहते हैं, कोल्ड ओशियन करंट को लालिनो कहते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, the availability of phosphorus in acidic to alkaline range, मतलब अम्लीयता से क्षारीयता की तरफ हम जाएंगे तो फास्फोरस कौन कौन सा मिलेगा हमको? तो दोस्तों अम्लीयता में अगर ज़्यादा है एसिडिक कंडीशन तो H two P O four minus, फिर H P O four minus two और पी ओ फोर माइनस, ये क्षारीय कंडीशन में मिलता है, ये अम्लीय कंडीशन में मिलता है।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, the purple colouration of the older leaves due to the symptoms of, मतलब पुरानी पत्तियों में जो बैंगनीपन आता है किसके कारण, तो इसका करेक्ट आंसर है फॉस्फोरस के कारण आता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, ग्रोमर क्या है? तो दोस्तों ग्रोमर एक फर्टिलाइजर होता है, twenty nine twenty nine zero, ये फर्टिलाइजर होता है यूरिया प्लस अमोनियम फॉस्फेट। ठीक है, यूरिया प्लस अमोनियम फॉस्फेट के फर्टिलाइजर के मिक्सचर को क्या कहते हैं, ग्रोमर कहते हैं। तो urea ammonium phosphate. Question number forty three है, रंध्र प्रतिशत ज्ञात करो जब बल्क डेंसिटी और पार्टिकल डेंसिटी इतनी है। बल्क डेंसिटी दी गई यहाँ पर, यहाँ पर कितनी, तो आंसर बल्क डेंसिटी है वन पॉइंट थ्री, पार्टिकल है टू पॉइंट सिक्स फाइव। तो आपको बताना है कि, कि पोरोसिटी कितनी होती है। तो पोरोसिटी निकालने के लिए बहुत आसान है, पहले हमको परसेंट सॉलिड स्पेस निकाल लो आप, कितना आएगा B D upon P D into hundred. ठीक है, तो कितना आएगा two point six five upon, ठीक है बी डी कितनी है, तो सॉरी एक मिनट ये गलत लिख दिया, तो आंसर है यहाँ पर पूछा गया है बल्क डेंसिटी कितनी दी गई है वन पॉइंट थ्री, ठीक है, और particle density two point six five, one point three zero two point six five into hundred, इसको इससे काटेंगे टू, ठीक है, ये आएगा फिफ्टी, और इसको सौ में से माइनस कर देंगे पचास को, तो आंसर कितना आएगा, तो आंसर है फिफ्टी परसेंट। ठीक है, परसेंट पोर स्पेस निकालने के लिए हम क्या करते हैं, सौ में से सॉलिड को घटा देते हैं, इसको घटा देंगे तो कितना आया था पचास, तो आंसर कितना आएगा लगभग फिफ्टी पॉइंट नाइन आएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, the C N ratio of the histosoil, histosoil का सी एन रेशो होता है ट्वेंटी एच टू वन होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, the cereal straw is a rich source of, जो धान्य फसलें होती हैं उनके भूसे में सबसे ज़्यादा क्या होता है, तो आंसर है पोटास। क्या होता है, पोटास होता है, के होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, the resistance reading of gypsum block at the field capacity, तो दोस्तों कितना होता है, पहला आंसर है चार सौ से लेकर छः सौ ओम्स होता है। ये जो होता है ये बेल्टिंग पॉइंट पर होता है, ये कित-, किस पर होता है, ये बेल्टिंग पॉइंट पर, याद रखना ये बेल्टिंग पॉइंट पर होती है रीडिंग, ये फील्ड के क्षेत्र क्षमता पर होती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर है फोर्टी सेवन, क्षारीय मृदा में नाइट्रोजन का अमोनिया के रूप में होने वाली हानि को क्या कहते हैं। एल्कलाइन कंडीशन में देखो क्या होता है, एल्कलाइन कंडीशन का मतलब पीएच क्या होगी आठ दशमलव पाँच, इस कंडीशन में नाइट्रोजन जो एन ओ थ्री माइनस है अमोनिया के रूप में क्या होता है, लॉस हो जाता है, इसको हम कहते हैं वोलेटिलाइजेशन। क्या कहते हैं, वोलेटिलाइजेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, the total amount of water present in the soil, तो टोटल अमाउंट को क्या बोलते हैं दोस्तों, होलार्ड कहते हैं। ये होलार्ड होता है एकार्ड और क्रेसार्ड के बराबर, ठीक है, क्रेसार्ड प्लस एकार्ड, याद रखना, ठीक है, एकार्ड। होलार्ड का मतलब मृदा में उपस्थित संपूर्ण जल को क्या बोलते हैं हम, होलार्ड कहते हैं। अब संपूर्ण जल में से कुछ जल पौधों को उपलब्ध होता है और कुछ उपलब्ध नहीं होता, तो जो अवेलेबल होता है, याद रखना, जो पानी अवेलेबल होता है उपलब्ध, उसे क्रेसार्ड कहते हैं। जो उपलब्ध नहीं होता है, not available, इसे क्या बोलते हैं, एकार्ड कहते हैं। ठीक है ना, मैंने आपको दोनों बता दिया। एकार्ड शब्द का मतलब जो उपलब्ध नहीं होता है, ठीक है, उपलब्ध नहीं होता है उसे एकार्ड कहते हैं, और जो उपलब्ध होता है, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? कृषाड कहते हैं। होलाड, तो कुल पानी को क्या कहते हैं? होलाड कहते हैं। Question number 49, the application of which nutrient result in the delayed maturity of crops, मतलब किस तत्व के उपयोग करने से परिपक्वता में देरी आती है? तो आंसर है नाइट्रोजन के कारण। नाइट्रोजन के कारण क्या आता है? हरापन आता है ज़्यादा, है ना, जिसके कारण क्या होता है? देरी हो जाती है मैच्योरिटी में। क्वेश्चन नंबर 50 है, आखिरी क्वेश्चन है, optimum temperature for the nitrification. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर 30 से लेकर 35 क्या होता है? ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है नाइट्रिफिकेशन से। आई होप आपको सभी क्वेश्चन बहुत अच्छे लगे होंगे। अगर आपको अच्छे लगे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, कमेंट करें। अगर आपको किसी क्वेश्चन के बारे में कोई डाउट लगता है सर इसका आंसर ये हो सकता है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, लाइक ज़रूर करें। ठीक है ना, नेताओं की तरह आएँ और देख के चले जाएँ तो अच्छा नहीं, आएँ तो लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें। मैं क्योंकि आपके लिए डेली 50 क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ अच्छे। आज तो मैंने आप सभी क्वेश्चनों को डिस्क्राइब भी किया है, तो आपको बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे। ठीक है दोस्तों, जय हिंद।